हेलो इस्टूइंट आज क्या हमारा सेशन है वो NDA 2 2019 पर है इस सेशन में क्या-क्या चीज़े कवर करने आला हूँ पहले बता दू नमबर वन की सेशन में जो इस कमिंग वीक में सेकंड जून को जो टेस्ट है वो डिसकस करूँगा और बाद में इरीना माडम आपके साथ अपने जीएस के सेशन के बारे में बताएंगी क्योंकि माडम जैसे अभी जोगरफी चल रहा है जो नेक्स वीक में कवर हो जाएगा पर उसका पॉलिटी सटाट करेंगी पर हर सेशन में माडम करेंट अफेर्स के भी कोशिंस बच्चों के साथ डिसकुस करती है और कैसे जोड़े हैं क्या चीजे पढ़नी है क्या चीजे सुनिए वह इंप्रेंट है तो वो पूरा सेशन आपके साथ यह मेरे मेरे बताने के सबसे पहले हम बात करते हैं संडे संदे को तो इस संडे को को आपको टेस्ट मिलेंगे इनमर वन extraordinary tolerant को ऑस्ट कोगर्फिक का इस तरह से दो टेस्स आपको रहे ईस Considering हमने math के साथ सथ अफ GAT के paper भी मिलेंगे next Sunday को जो paper मिलेगा वो भी मैं आपको idea दे रहो math का एक test होगा progression का एक test होगा geography का एक होगा physics का और एक English का भी test होगा यानि आपके testing frequency बढ़ा नहीं है क्यों बढ़ा नहीं तो मैस में मैं बता दू कि 10th, 9th जून तक तो progression चल रहा है क्लास में उसके बाद मैं इस बार 10th जून से जो है वो start करूँगा ट्रिनमेंटी और ट्रिनमेंटी के बाद कैलकुलस अब ये question आपके दिमाग में जरूर आएगा कि इस बार ये topic पहले क्यों लिया जा रहा है मैं आपको बता दू कि इस बार में topic पहले इसलिए ले रहा हूँ कि अगर ट्रिनमेंटी और कैलकुलस को टूटल देखें तो इन दोनों को मिला के लगवग लगवग 42 मतलब approximate बोले तो 50 के आसपास question आते हैं यानि one third से जादा portion केवल इन दो topics से cover होता है और इस Sunday को अब जो हम लोग online वाले बच्चों के साथ बार एक change करने वाले वो ये है कि इस Sunday को जब आपको हर Sunday जो test होंगे उसमें पुराने जो topics हो रहे हैं उनको भी हम test में add करेंगे तो calculus और trigonality एक ऐसा portion है जो सबसे अदा score भी करता है और सबसे अदा question भी आते हैं तो इसको starting से पढ़ाने का फायदा ये होगा कि number तक आपको लगवक्त trigonality और calculus के test मिलते रहेंगे regular basis पर और इसके बाद जब trigonality और calculus खतम हो जाएगा तो फिर हम स्टार्ट करेंगे coordinate geometry और फिर मिसलिनेच छोटे छोटे topic algebra के तो ये एक pattern को आपको follow करना है अब आपने जो जो question मुझे भेजे हैं जो जो आपने comments किये मैं उनका भी जवाब दूँगा फिर उसके बाद इरीना मेडम को बुला होगा नमबर वन कि जो बच्चे अभी अभी online course से जुड़े हैं वो कैसे cover करेंगे देखिए एक ची याद रखेगा अगर आप online course से जुड़ते जा रहे हैं क्योंकि regular बच्चे online course से जुड़ते जा रहे हैं तो जो topic हो चुके हैं उनको आपको अपने label पे एक end पे cover करना होगा आ सर classroom course से अभी भी जुड़ सकते हैं तो मैं आपको एक चीज बोलना चाहूंगा आप चाहें तो classroom course से अभी भी जुड़ सकते हैं क्योंकि अभी syllabus में एक ही topic जो हमने start किया है वो है APGPHP इसके लावा geography फिर से यह मैडम बताएंगी कि किस order में चलेंगी सारी चीजों में जो जो अभी cover हुआ है इसका revision भी होगा तो आप बिल्कुल जुड़ सकते हैं 10 जून से अगर आप चाहें तो जुड़ना चाहें तो batch के साथ जुड़ सकते हैं उसमें कोई problem नहीं है क्योंकि यह topic में 10 जून से कर रहा हूं 10 जून से ही मैडम quality start करेंगी यानि आप अगर चाहे हैं तो इस topic के साथ जुड़ सकते हैं एक चीजा याद रखिएगा six month का time में बहुत ही well planned तरीके से अगर आप study करेंगे तो इसका ज्यादा आपको फायदा मिलेगा और इसलिए इन topics को cover कर रहे हैं अब मैं चाहूंगा कि माइनम अच्छा एक और चीज़ बता दूं कि physics में समय क्लास में current electricity चला है और chemistry में चला है और English में वकेफ चला है यह portion क्लास में continuously चला है तो आप सब लोग घर पे भी कोशिश करें जब आप online कोर्से जुड़े हैं तो इन topics को cover करते हूँ चलें अगर आप academy के according चलते चलेंगे क्योंकि आप में से कुछ लोग नहीं आपा रह और ट्राइए करेंगे कि हर टेस्ट में आप अच्छे से परफॉर्म करें और जो जो टॉपिक हम बता रहें वो टॉपिक्स को आप cover करते चलें और फिर उसमें कोई doubts आए तो आप पूछ सकते हैं अच्छा काम हम लोगों ने इस बार स्टार्ट किया कि SSB के भी session regular स्टार् के लिए सोचते हैं तो इसका मतलब है कि आपको केवल लिटर ने निकालना पर SSB के लिए प्रिप्रेशन का जो मॉडूल है वह बहुत आलग है बहुत सारी इनर कॉलिटीज है जो आपको डवलप करनी है तो वो सेशन यहां पर हो रहे हैं तो आप भी उन सेशन में जो कि चीजह परदाने क्योंकि बता कि इनको एक प्रॉलम के पढ़ना कैसे कि से पढ़ें एक तो फी प्रॉलम होता है तो आप इनको बताएंगे नम्बर वन कि अभी जो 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 अपने ही में कवर करवा यज़ कर वाई दू को किस धंग से करवा हैं प्क्यास्वा जुटि बात करें, तो GS को कैसे cover किया जाएगा, ये कैसे topics कवर होंगे, क्या-क्या पढ़ना है, किनके इन books से पढ़ना है, इसके बारे में मैं भी आपसे discussion करूँगी, यहाँ पे मैं सबसे पहली बाग ते जो start करूँगी वो current affairs ही होगा, current affairs कैसे पढ़ना है, कब तक का पढ़ना है, और strategy क्या होनी चाहिए, और class में हम कैसे follow-up कर रहे हैं, इसके बारे में मैं आपको बताऊगी, current affairs क्योंकि आपका exam में अब इस बार है, November में, और 21 अप्रेल को paper हुआ था, तो आप मार्च से लेकर के, क्योंकि आपके पास sufficient time है, तो आप January से लेकर के, November तक का current affairs को ठीक ठाक कुछ की strategy जो follow-up करेंगे, वो हमारी class के according कर सकते हैं, हम class में कैसे कर रहे हैं, class में हमारी तीन दिन की classes का schedule होता है, Thursday, Friday, Saturday, GS की class होती है, अब यदि हम six days का current affair count करें, तो six days की current affair को, हम three day में किस तरह से cover कर रहे हैं, हम इंके दो-दो दिन के current affair को, एक दिन, जैसे Thursday है, तो हमन हमने दो-दिन का current affair कर लिया, फिर दो-दिन का हमने Friday को कर लिया, फिर दो-दिन का current affair हमने Saturday को कर लिया, तो पूरे हफ़ती का current affair हमने तीन दिन का, तीन दिन में cover कर लिया, ओके, आपके पास करना क्या है, रोज current affair पढ़ना है, अपनी एक separate copy बनानी है, दा Hindu paper को देखे, जो तो भी आपको authentic questions लगते हैं कि exam में पूछे जाते हैं, पूछे जा सकते हैं, उन examination के purpose important questions को आपको cover करना है, जिसे कि recently current affair में क्या चीज़े रही हैं, ये आपके SSB के लिए भी important रहेगा, तो जिन लोगों का last session का SSB बहुत, sorry, examination बहुत अच्छा गया है, जो SSB के लिए appear होंगे उनको भी current affair में fully focus होना चाहिए, for example, current affair के लिए अभी questions आ सकते हैं, जैसे कि appointments जो रहते हैं, कोई आपके submit कहां पर हुई है, okay, naval exercises कहां पर हो रही है, army exercises कहां पर हो रही है, any defense की जो भी exercises हैं, आपके science and tech के जो inventions हैं, okay, कौन सा rocket newly launched हुआ है, और इस तरह से appointment, death, award, personality, इस देके questions आते रहते हैं, SSB में यही questions, जो factual questions रहते हैं, वो analytical questions में convert हो जाते हैं, जैसे, अभी recent बात करें, तो आपको अभी highlighted topic में दिखा होगा, फिर से एक topic जो दो सालों से चल रहा है, Brexit, ठीक है, Brexit में London UK के प्राइम मिनिस्टर ने resign कर दिया, अब यह Brexit, किसने resign किया यह शार में पूछा जाए, लेकिन Brexit क्या है, इसका Britain के सासार, वर्ल्ड की एकोनोमी पे, specially European Union पे क्या effect पड़ेगा, इस तरह किसी चीचे आपको analysis कननी चाहिए, ठीक है, दूसरा example लेते हैं, recently Dr. Payal का, okay, reservation kind of caste system related उन पे कुछ ऐसे ragging type का उन पे दोशार open किया गया, तो यहा educated लड़की को well educated उसके साथ के लोग किसी बेस पर, जो की caste based system है, reservation system है, इनके basis पे इतना जादा टॉर्चर कर देते हैं कि वो लड़की ससाइट कर देती है, अब यहाँ पे current affairs की questions कैसे बनेंगे, यह हमारा article जो constitution में equality का right दिया गया है, article 14 से 18 तब का ठीक है, उसके अलावा हम हमारी system में जो socio-economic equality की बात की जाती है, जो SST के अलावा प्रोजेक्स चलाए जाते हैं, तो इस तरह की चीजे कितनी beneficial society में, reality में उनको मिल रही है, यह समाज में, इसके वज़े से क्या negative effect पे लोग क्या analysis कर रहे हैं, क्यों लोग accepting कर पाते हैं, बहुत सारी चीजे हैं, कि ह हम इन चीजों को analyze करें कि आखिर क्यों एक qualified equality को वहाँ पी suicide करना पड़ा, इस तरह की जो ragging system से उन में किस तरह की और committee form होनी चाहिए, नए recommendations आनी चाहिए, क्या-क्या इस तरह की बचाओ हो सकते हैं, जो समुदाय विशेष को एक protection ले, ठीक है, इसे तरह से recently आपको पता है कि new cabinet को formation हो चुका है, है नो, नया मंत्री मंदल गठित हो चुका है, अब three level पे तो questions होगे, कौन से मंत्री को कौन सा विभाग मिला है, कौन सा department किस minister को और ने occupy किया है, लेकिन सास में ही, आपको new policy के purpose view से कि ये जो ministries होती है, ओके, जो हमारी parliamentary system है, इंडिया में, जो हमारे democracy है, वो किस तरह से run करती है, पार्लियमेंट क्या होता है, लोग सभा क्या है, राजे सभा क्या है, इस तरह के questions को थोड़ा से देख लेने, quality point of view से, और साथ में, इंडिया में, जो democratic के इतने बड़े लेबल पे एकता बड़ा election organize करना, democracy, जो world की सबसे बड़ी हमारी इंडि आपको एक एक एनालिसिस करेक्ट करके रखना चाहिए, ठीक है, तो मैं आपने तीन टॉपिक देखे, एक बेगजिट का टॉपिक, एक डॉक्टर पायल से रिलेटर रिजर्वेशन और कास्ट और रैगिंग सिस्टम, और तीसरा हमने जो न्योई को याविनित फॉर्म हु आप न्यूज चैनल्स बेख रहे हैं, ठीक है, न्यूज चैनल पांस दस मिनट को कोई भी ऑथेंटिक, फॉर एक्जामपल डिदी नेशन या राज्यसवर न्यूज चैनल को देख लीजे, और रोज का न्यूज पेपर पढ़ लिजे, तो शायब वो भी काफी हद तक आप आपको जो नए लोग है, वो लोग अभी रिसेंटली आपकी स्कोलिंग खतम हुई है, आपने बहुत अच्छे सेंसी आर्टिस को पढ़ा है, जादा भूले नहीं होगी, विल्ट रिवाइस करने की जरूरत होगी, तो यहां यह एड़्वाइस रहेगी, कि चाहे वो जेग इन सारी सब्जेट्स के लिए आप अपना बेस बनाएए एंसी आर्ट को, ठीक है, कौन सी बुक्स को आपको फोलो करने है, एंसी आर्टिस को देखना है, साथ में यह बेसिक बुक के बारे में आप चाते हैं, तो लोसें, और कुछ भी यहां पे पाथफाइंड जैसी जरूर देखते रही है, क्योंकि यहां पे एंसी आर्टि बेस्ट को ज़्यादा पूछे जाते हैं, बुक्स को आपको इक ब्रेस बनाना है, लेकिन एंसी आर्टिस से ज्यादा से ज्यादा से लिए उसको कवर करने की कोशिश करनी है, इस्पेशली वर्ल हिस्ट्री, यदि पुर्षी की बात कीजाए, ठीक है, तो वर्ल हिस्ट्री के लिए आपको एंसी आर्टिप्स को परिफर करनी लेना चाहिए, इस साल देख गया थे, अंडिये में वर्ल्ड हिस्ट्री के काफी कोशन्स, NCRT से पूछे गए, और जनरली और बुक्स में आपको मिलते नहीं, यदि आपको फिर उसके लिए UPSC लेबल की बुक्स, CIS लेबल की पढ़ने पढ़े की, तो उतना देप्ट में जाने की ज़रूरत नहीं है, वर्ल्ड हिस्ट्री जो उनको पॉलिटी इतनी अच्छे से भी करवा दी जाते हैं, बहुत बड़े सिलिबस में होता है, डारेक्ट कोशन्स आते ही, इसली आप उसको अटेमिट कर पाते हैं, ठीके, और फिर बचान एकोनोमिक्स, तो जब यहाँ पर बात हो रही है जोग्राफी की, तो एक स्ट्र सब्सक्राइब करें, तो जैसे आप जून स्टार्ट होना है, जून में लगुत 10 जून से लेकर के, लास्ट जून तक हम कोशिश करेंगे कि 15 से 20 दिन में हम जून में पॉलिटी को कवर कर दें, ऐसे आपको भी स्ट्राटेजी अपना है अपनी रूम में, यदि आप अपन करेंगे, ठीक है, बिस दिन में से लेबस हो जाना चाहिए, पॉलिटी का, फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, जून के बाद जब जुलाइ का मन्त आएगा, तो जुलाइ और अगस्त, क्योंकि हिस्ट्री एक प्लैंदी पोर्शन होता है, तो हम इन महीने में हिस्ट्री को करने की कोशिच करेंगे, जुलाइ और अगस्त में हिस्ट्री ती जे फिर इसके ब आईगा सेप्टेम्बर, सेप्टेम्बर में क्यों करना है आप को सेप्टेम्बर में में इकोनोमिक्स, ओके, एकोनोमिक के साथ साथ मिसलीनियस पोर्सन जो भी होता है, उसको कवर करना है, है ना, अब इसके बाद आपके हाथ में सीधे सीधे बच्छे का अक्टूबर प्लस नवंबर का हाफ भी, यह जो डेर्ड महीं में रहेंगे, इंको पूरी तरह से आप रिव पूरे डाटा कवर कीजिए, एक चीज और दिहार रुखनी है, कि जिनका यहां पर जोग्राफी छूटा हुए है, वो जूर में पॉलिटी के साथ, ठीक है, या फिर जब आप सेल्फ कर रहे हैं, तो पॉलिटी और हिस्ट्री के साथ वन और निकाल करके है रख से टाइम, को भी कवर करते चले, अधरर्वाइस, जैसे ही हिस्ट्री खतम हो, तो सेप्टेमबर पूरा का पूरा महीना ऐसा रहेगा, जिसमें आप छूटी हुई सब्जिट्स को कवर करने की पूरी पैबिलिटी रखेंगे, एकोनोमिक्स तो कम ही पूछा जाता है, ठीक है, उसके ल सब्जिट्स को आप कम्क्लीट कर पाएंगे, फिर से मैं इन आगे बातों को दोहराती हूं, रिवाइस करवाती हूं, जितना से लेबस है आप, अभी जून है, जुलाई है, आपके पास अगस्त है और सेप्रेमबर है, इन चामीनियों में बहुत सफिशिल टाइम है सेशन के लिए, आप अच्छे से पूरी के पूरी सब्जेक्स का पर्टिकलर टाइम टेबल बनाएं, हमें फोलो कीजिए, इस टाइम टेबल के अकोडिंग अपनी सब्जेक्स को NCRT प्लस लुसिंट को बेस मान करके कवर करने की कोशिश कीजिए, प्रिवियस एके पेपर्स यह एक दिन कभी मिस हुआ, तो आप एक नंबर, एक कोशन, यानि चान नंबर का एक कोशन निस कर सकते हैं, डेली करेंट अफ्यर जादा नहीं होता, पांट से छे पॉइंट्स होते हैं, जैसे हम क्लास में क्या करते हैं, थस्टे को हम यहां पर आए, कैन पॉइंट्स हमने अपन्डी को बैठ करके क्या किया, वो पूरा तीन होते इंकर कर अफ्यर को लगभग 15 से 20 पॉइंट जो आपके सामने निकल करके आरें, उनको फिर से रिकॉल कर लिया, इस तरह से आपको कर अपको कर लिया, जब आपको अक्टूबर और नवंबर में रिवाइस कर रहे हो होंगे तो बहुत बड़ा बोज नहीं बनेगा, यह आसानी से आपको रिकॉल और रिवाइस हो जाएगा, तो इस तरह से एंडिया के प्रिपरेशन के लिए इस सेशन में आपके पास बहुत अच्छा टाइम है, और सारे के सारे टॉपिक्स के बारे में पहले भी वीडियो बनाए जा चाहिए हैं, आगे भी हम इन पे टॉपिक वाइस वीडियोज बनाएंगे, अभी एक स्ट्राटेजी थी कि आपको किस सब्जिट को और क्या सोर्स मान करके पठाई करने चाहिए, करेंट अफियर को डेली दाहिंदो नियूस पेपर उठा करके अपनी कॉपी में आपडेट होना चाहिए डाटा, तो यह ना केबल आपकी इस स्ट्राटेजी में बलकि साथ में SSV के प्रिप्रेशन में भी बहुत हैल्फुल होगा, विशु आल दे बेस, थैंक यू